इसी पे चर्चा चल रहा है। तो देखिए पहले आ जाते हैं यहाँ। हाँ, ये आर पॉइंट पे कोई चार्ज रखा हुआ है, यूनिट चार्ज, और इस चार्ज को थोड़ा छोटा करिए इसको, हाँ, आपको P पॉइंट पे लाना है पकड़ के। ये सोर्स जो है वो कैपिटल Q है और टेस्ट जो है वो स्मॉल q है, ठीक है। ये स्मॉल q चार्ज को लाना है आपको, बराबर, ठीक है सर, समझ गए। अब तो इसको जब आप यहाँ लाइएगा तो अपने आएगा ही नहीं आएगा, रिपेल कर रहा है। मान लीजिए शुरू में यहाँ कील ठोक दिए हैं यहाँ चार्ज को, इसको भी कील ठोक दिए हैं, अब फिर यहाँ से कील उखाड़ के वो स्मॉल q को पास ला रहे हैं आर से P तक, तो एक्सटर्नल एजेंट जो है ओकरा जोर लगावे के पड़ी। अच्छा, एक्सटर्नल एजेंट फोर्सो इधर लगाया और डिस्प्लेसमेंट भी इधर लगाया, तो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, अब इलेक्ट्रोस्टैटिक का निगेटिव हो जाएगा वर्क डन, बराबर, बिल्कुल सही। जो यहाँ पे वर्क डन आप देखेंगे, वर्क काइनेटिक एनर्जी थ्योरम क्या है कि work done by external plus work done by electric, ये सब मिला के क्या होगा है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, जो कि हम जीरो लिख दिए। क्या जीरो लिख दिए, क्या कि स्लोली लाए बाबा, एकदम स्लो, काइनेटिक एनर्जी हम होने ही नहीं दिए। तो क्यों स्लो ला रहे हैं, उसका क्या फ़ायदा है कि एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन जो होगा ना, बेचारा एक्सटर्नल वाला जो काम करेगा वो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन, ये इंटरनल एजेंट का जो वर्क डन होता है ना, वो इंटर, ये जो इंटरनल इलेक्ट्रिक जो है कंजर्वेटिव, उसका फॉर्मूला होता है माइनस ऑफ डेल्टा यू के बराबर, जानते हैं ना। Work done by electric force या कंजर्वेटिव फोर्स होता है negative of change in potential energy, ये तो बात पता है आपको, बिल्कुल पता है। तो ऐसे जीरो हो गया, काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो ही नहीं दिली हम। तो work done by external agent है गुरु, वो इधर आया जब तो प्लस डेल्टा यू हो गया, यानी कि U final minus U initial. अगर एक्सटर्नल एजेंट इनिशियल से फाइनल ले गया तो ई आई एफ है, और इधर देखिए एफ माइनस आई है, ऐसा उल्टा है। तो work done by external agent I से एफ ले जाने पे किसके इक्वल आया, U I minus U F नहीं, U F minus U I के इक्वल आ गया। तो उसी बात को यहाँ पे लिखा है ये कि work done to move a charge particle from R to P by external agent is equal to U R minus U P नहीं, U P minus U R. ये आर पी है ऑर्डर में, लेकिन ये आर माइनस पी नहीं लिखा है, पी माइनस आर लिखा है, ठीक है। इसमें देखिए क्वेश्चन पूछा, थ्री चार्ज पार्टिकल दिया हुआ है, move along the path in uniform electric field. पहले से ये, ये जो है ना, ये सब फील्ड है जो लॉन्ग आपको दिख रहा है लाइन ऐसे, ये electric field को इंडिकेट कर रहा है। In each of three cases state whether the potential energy increases और डिक्रीजेज, ऐसा बताना है। तो देखिए फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि ये, ये ए नंबर चार्ज की बात करते हैं, तो ये माइनस क्यू चार्ज है। तो अभी फॉर्मूला हम लोग पढ़े हैं कि work done by external agent जो होगा ना वो होगा U final minus U initial, यही होता है ना, U final minus U initial. अगर एक्सटर्नल एजेंट इनिशियल से फाइनल ले जा रहा है तो ठीक है। तो ए पे फोकस करते हैं, ए पे फोकस करिए। ये electric field राइटवर्ड है, मतलब इस साइड में प्लस प्लस चार्ज होगा और इधर माइनस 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 कुछ होगा, तो electric field तभी तो लेफ्ट टू राइट गया है electric field. अब इस चार्ज पार्टिकल को आप उल्टा electric field के ला रहे हैं, तो माइनस चार्ज जो है, माइनस चार्ज तो खुद इस प्लस की तरफ आने के लिए बेचैन है, अपने आप वो आ जाएगा, एक्सटर्नल एजेंट का ज़रूरत ही नहीं है। यानी यहाँ पे एक्सटर्नल एजेंट की क्या काम है एक्सटर्नल एजेंट का, कि इसको फास्ट खाली जाने से रोकना है। इसको एक्सटर्नल एजेंट का क्या काम है कि बस उसको स्लो भेजे, वो भागने नहीं दे वहाँ प्लस के पास, क्योंकि भागेगा तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज आ जाएगा। और हमको खाली यहाँ potential energy work done by external agent होता है, U final minus U initial कब होता है, जब काइनेटिक एनर्जी नहीं होता है तब। डेल्टा के ज़ीरो लिए थे अभी अभी ऊपर, तो एक्सटर्नल एजेंट उल्टा फोर्स लगाया और ये चला गया इधर आगे, इधर की तरफ जा रहा है प्लस की तरफ, जबकि एक्सटर्नल एजेंट उल्टा फोर्स लगा रहा है, तो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन निगेटिव हो गया। तो ये वाला क्वांटिटी निगेटिव कब आएगा, जब यू फाइनल कम होगा यू इनिशियल से, यू फाइनल कम होगा तो एनर्जी डिक्रीज किया, तो पहले का आंसर हो गया energy decreases. Whether the potential energy increases और डिक्रीजेज, तो पहले का आंसर क्या हो गया, Potential Energy decreases. समझ गए, ये Potential Energy डिक्रीज किया। दूसरे केस में देखिए बी में, बी इधर क्या था, प्लस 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 था प्लेट, तभी तो electric field left to right था, इधर माइनस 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 था प्लेट। अभी बी केस में पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज तो इधर आना पसंद नहीं है पॉजिटिव चार्ज को, क्योंकि इधर भी देखिए पॉजिटिव बढ़ा बैठा है, यानी एक्सटर्नल एजेंट इसको ला रहा है ज़बरदस्ती धक्का देके, क्योंकि एरो देखिए ऐसे दिया है इधर की तरफ, तो ये एक्सटर्नल एजेंट ही लगाया होगा। तो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन यहाँ क्या हो रहा है, पॉजिटिव, क्योंकि एक्सटर्नल एजेंट फोर्स लगा भी रहा है इधर ही और ऑब्जेक्ट में डिस्प्लेसमेंट भी इंडिकेट कर रहा है उधर ही। तो work done by external agent positive हुआ तो फाइनल एनर्जी, क्योंकि work done by external agent होता है U final minus U initial, तो ये पॉजिटिव है तो इसको पॉजिटिव होने के लिए फाइनल वाले यू को ज़्यादा होना पड़ेगा, यानी Potential Energy इंक्रीज कर गया।
किसका Potential Energy इंक्रीज कर रहा है? जो आप चार्ज को ला रहे हैं पकड़कर, उस चार्ज का Potential Energy. किसी फील्ड में पहले से ही अगर किसी का फील्ड बना हुआ है तो उसमें किसी चार्ज का Potential Energy होता है, राइट। तो वो इस चार्ज का Potential Energy की बात कर रहा है कि यहाँ से इधर ला रहे हैं तो बढ़ रहा है कि घट रहा है। सी केस में बात करते हैं, चलिए सी केस में अगर बात करें तो इधर था प्लस प्लस प्लस, और ये प्लस देखिए ऐसे एरो दिया हुआ है, यानी उधर जा रहा है, तो उधर तो अपने आप प्लस चला जाएगा, एक्सटर्नल एजेंट का काम ही नहीं है। तो एक्सटर्नल एजेंट क्या करेगा, उसको भागने से रोकेगा, स्लो करेगा, यानी एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन निगेटिव आया, क्योंकि एक्सटर्नल एजेंट अपोजिट फोर्स लगाया, जिधर मोशन हो रहा है उसका अपोजिट। तो एक्सटर्नल एजेंट का अगर वर्क डन निगेटिव हुआ तो यू फाइनल छोटा होगा और यू इनिशियल बड़ा होगा, तभी तो राइट साइड भी निगेटिव आएगा, यानी फाइनल Potential Energy कम होगा, तो डिक्रीजेज। तो तीन जो केस दिया हुआ था इन्होंने, उसमें पहले केस में क्या हो गया था, डिक्रीजेज, दूसरे में इंक्रीजेज और तीसरे में फिर से डिक्रीजेज। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है रेफरेंस फॉर Potential Energy. ठीक, इसको ये क्या इसमें सिखाना चाह रहा है कि P और Q के बीच का जो Potential Difference है U, वो या तो आप U P minus U R लिखिए या दोनों में कुछ ऐड कर दीजिए अल्फ़ा। ये ऐड करने का कब नौका नौबत आएगा, जब इन्फिनिटी पे ज़ीरो नहीं लिए हैं उस केस में, तब दोनों पॉइंट के बीच का Potential Energy क्या होगा, U P minus U R को लिख सकते हैं U P plus alpha minus U R को यू आर प्लस अल्फ़ा। ये अल्फ़ा क्यों यहाँ लिख रहे हैं, क्योंकि आप रेफरेंस जिसको ले रहे हैं वहाँ ज़ीरो नहीं ले रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझाते हैं, एक स्प्रिंग है यहाँ, स्प्रिंग, और ये नेचुरल लेंथ है, तो इसकी Potential Energy क्या है, ज़ीरो है। अब जब कोई एक्सटर्नल एजेंट आके और इसको स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम में ब्लॉक को दबा दिया, यहाँ कितना दूरी दबा दिया, एक्स तक, ठीक। तो शुरू में Potential Energy इसका क्या था, ज़ीरो, और एक्सटर्नल एजेंट जितना काम किया होगा दबाने में वही Potential Energy इसका फाइनल हो जाएगा। और इस पॉइंट को मैं बोल दे रहा हूँ कि ये P पॉइंट है, तो यूपी क्या हो जाएगा, P पॉइंट का Potential Energy जितना एक्सटर्नल एजेंट को वर्क करना पड़ा, फिर वो एक्सटर्नल एजेंट और इसको दबा के और यहाँ तक ले आया अगर Q पॉइंट तक, तो Q पॉइंट तक ले आया तो Q का Potential Energy क्या होगा, तो इन्फिनिटी से Q तक लाने में जितना वर्क डन किया होगा वो हो जाएगा। तो P से Q तक एक्सटर्नल एजेंट को कितना वर्क डन करना पड़ा, तो हम direct U Q minus U P लिख देंगे। परंतु अगर नेचुरल लेंथ पे ज़ीरो नहीं होता तो क्या होता, तब मुझे P पॉइंट का potential U P plus alpha लिखना पड़ता, जहां नेचुरल लेंथ पे अल्फ़ा Potential Energy है, और Q पे लिखना पड़ता U P, U Q, अ, प्लस यहाँ भी अल्फ़ा लिखना पड़ता है, राइट। क्योंकि ये यू क्यू क्या है, potential energy at point Q है, है कि नहीं।
उसी को बोल रहा है यहाँ पे देखिए कि actual value of potential energy is physically is not, यहाँ लिखा है not physically significant. Potential energy का कोई सिग्निफिकेंट नहीं है, it is only difference of potential energy that is significant. क्योंकि डिफरेंस जब निकालेंगे दो पॉइंट का तो वो अलग-अलग नहीं होगा। किसी पॉइंट का Potential Energy, किसी पॉइंट पे जब कोई चार्ज है तो उसका Potential Energy डिफाइन करना सही नहीं है। जैसे electric field है तो यहाँ पे कोई P पॉइंट है और यहाँ Q है, तो Potential Energy P पॉइंट का कितना होगा, P पॉइंट का, वो कोई उसका मीनिंग नहीं है फिजिकल, क्योंकि P पॉइंट का Potential Energy आप जब आप डिफाइन कर रहे हैं किसी पॉइंट P का कि इन्फिनिटी से सर यहाँ लाने में किया गया वर्क डन है, तो इन्फिनिटी पे जीरो ऑफ Potential मानेंगे तब ना इन्फिनिटी से यहाँ आया हुआ वर्क डन को आप बोलेंगे कि ये यू है। अगर इन्फिनिटी पे पाँच कोई मान लिया तो इन्फिनिटी से यहाँ लाया गया work done by external agent plus पाँच लिखना पड़ेगा यहाँ का Potential Energy P पॉइंट का। अगर इन्फिनिटी से कोई ने पंद्रह ले लिया तो इन्फिनिटी से यहाँ लाने में जितना एक्सटर्नल एजेंट को वर्क डन करना पड़ेगा उसमें प्लस पंद्रह लिखेंगे तब यहाँ का Potential Energy मिलेगा। तो किसी पॉइंट का Potential Energy फिक्स नहीं है, वो रेफरेंस पे डिपेंड कर जा रहा है। लेकिन एनर्जी डिफरेंस जब दो पॉइंट का लिखेंगे तो वो एब्सोल्यूट आएगा, क्योंकि जब रेफरेंस पॉइंट पे आप दस लेंगे तो दोनों के लिए दस लेंगे, इसके लिए भी इसके लिए भी। रेफरेंस पॉइंट पे बीस लेंगे तो इसके लिए भी बीस, इसके लिए भी बीस लेंगे, दोनों के लिए। तब एक्सटर्नल एजेंट का जो वर्क डन होगा उसमें ये एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन है और इन्फिनिटी पे अल्फा माने हैं, ये एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन है आर पॉइंट तक लाने में और अल्फा इन्फिनिटी का Potential Energy है। तो डिफरेंस निकालने पे ये कट जाएगा, तो देखिए वही आ गया कि नहीं, ये इंडिपेंडेंट हो गया। आपको रेफरेंस क्या लिए हैं, कितना लिए हैं रेफरेंस के जगह पर Potential Energy को, तो ये इसलिए ये ज़्यादा सही है। डिफरेंस ऑलवेज सेम आ रहा है, किसी एक पॉइंट का Potential का कोई मीनिंग नहीं रह रहा है। अब कन्वेंशन बना दिया गया है कि इन्फिनिटी पे भैया जीरो ले लीजिए आप एनर्जी, क्योंकि इन्फिनिटी पे जब रहेगा चार्ज तो एक इंटरेक्ट नहीं करेगा, रिलैक्स रहेगा, इसलिए वहाँ जीरो ले लेते हैं। तो इन्फिनिटी पे जब जीरो ले लिए एक बार आप, तब एक पॉइंट पे Potential Energy डिफाइन करने लायक आप हुए। से डिफाइन किए कि work done by external agent, external लिखना मत भूलिएगा, to bring a charge from infinity to a point, किसी फील्ड में, जैसे पहले से ऑलरेडी ये सोर्स का फील्ड बना हुआ है, तो किसी पॉइंट चार्ज को आप इन्फिनिटी से ला रहे हैं यहाँ, तो एक्सटर्नल एजेंट को जितना काम करेगा इन्फिनिटी से पी लाने में, वो यहाँ उल्टा लिखते हैं, U P minus U infinity लिखते हैं, इधर इन्फिनिटी से पी लिखते हैं, तो, तो वो जो U P minus U infinity आएगा, यू इन्फिनिटी को जीरो ले लेंगे और वो work done by external agent infinity से पी लाने पे यू पी ही आ गया, यानी कि पी पॉइंट का Potential. तो कोई अगर electric field पहले से दिया हुआ है कि ऐसे electric field है, और इस पे P एक पॉइंट है, तो यहाँ एक Q कूलम चार्ज को आपको इन्फिनिटी से लाना है, तो उस Q कूलम चार्ज को यहाँ जब ले आए तो बोला जाएगा कि इस पॉइंट P पे Q का Potential Energy कितना है, तो वर्क डन जितना एक्सटर्नल एजेंट इन्फिनिटी से P लाने में किया गया है उतना Potential Energy P पॉइंट पे रखे हुए चार्ज Q का है। ये एनर्जी किसका है, चार्ज Q का। ऐसे तो बोला जाता है कि किसी चार्ज का Potential Energy नहीं होता है, हमेशा सिस्टम ऑफ चार्ज का होता है कि अकेला चना बाहर नहीं फोड़ सकता है, अकेले का क्या होगा Potential Energy. लेकिन अगर फील्ड एक्सटर्नल ऑलरेडी प्रेजेंट है तो अकेले का Potential Energy ऐसे डिफाइन किया गया है कि उस अकेले क्यू चार्ज को इन्फिनिटी से और फील्ड में किसी पी पॉइंट पे लाने में किया गया work done by external agent ही इस, इस चार्ज का माना जाएगा Potential Energy, क्योंकि एक्सटर्नल एजेंट ने इसका हेल्प किया है, इस पे वर्क किया है। समझ गए? तो potential energy of a charge particle define है, potential energy of a charge particle इस तरह से डिफाइन किया गया है। और potential energy system of charges का तो है ही कि इन्फिनिटी से उस सिस्टम को असेंबल करने में किया गया वर्क डन, लेकिन Potential Energy एक चार्ज का भी है। अब जैसे हमको फील्ड का प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट है, जैसे यहाँ पहले से फील्ड है तो दो कूलम को चार्ज को लाएँगे तो मुझे अलग एक्सटर्नल एजेंट को वर्क करना पड़ेगा। तो इस जगह का ये पी कोई पॉइंट है तो पी पॉइंट का Potential, पी पॉइंट पे रखे हुए चार्ज क्यू का Potential Energy अलग होगा। टू क्यू चार्ज को लाएँगे तो ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा एक्सटर्नल एजेंट को, तो इस पी पॉइंट पे रखे टू क्यू चार्ज का एनर्जी जो क्यू चार्ज को रखने पे आया था उसका डबल होगा। पाँच क्यू रख देंगे तो अलग आ जाएगा। तो ये तो क्यू का प्रॉपर्टी हो गया कि कितना कूलम चार्ज आप रख रहे हैं Potential Energy. हमको इस फील्ड का प्रॉपर्टी जानना है कि जो सोर्स फील्ड प्रोड्यूस किया है उसका नेचर जानना है। तो क्या करेंगे, यूनिट चार्ज के लिए कर देंगे कि वन कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से हम इस पॉइंट पे पी पे लाएँगे तो इस पी पॉइंट पे जितना वर्क लाने में वर्क डन करना पड़ेगा वन कूलम को, वो उस वन कूलम चार्ज का Potential Energy नहीं बोलेंगे अब, अब हम बोलेंगे कि ये पी पॉइंट का Potential हो गया। क्या हो गया, पी पॉइंट का Potential. Potential किसी पॉइंट का होता है कि इस पॉइंट पे Potential कितना है ये सोर्स का या फील्ड का, ठीक। और Potential Energy किसी चार्ज का होता है कि क्यू चार्ज से एसोसिएटेड Potential Energy कितना है। तो UP minus U, U R क्या था, तो ये था आर से work done by external agent R से पी ले जाने में, को क्या लिखेंगे हम, U P minus U R लिखेंगे, बराबर है बात, ठीक है, एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन। तो अभी यही work done per unit charge कर दें, यानी दोनों इस यू को चार्ज से डिवाइड कर दें, तो ये Potential Difference आ जाएगा Potential Energy के जगह पर। तो वही U P minus U R divide by Q जब कर दिए तो वो V P minus V R यानी Potential Energy Difference ना होके Potential Difference हो गया दो पॉइंट के बीच का। यहाँ पे क्या है, ये साफ साफ देखिए लिखा है कि here V P and V R are electrostatic potential at point P and R and U P and U R are potential energy at point नहीं लिखा है, of charge Q when placed at P and R respectively. तो ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जैसा लिखा है वैसा ही एग्जैक्टली आपको माइंड में सेट कर लेना है कि वीपी और वीआर किसी पॉइंट का Potential है, किसी पॉइंट पे सोर्स का Potential कहा जाएगा, जबकि यूपी जो है ना वो किसी पॉइंट चार्ज की या क्यू चार्ज का Potential Energy कहलाएगा, राइट। और वैसे ही यू आर जो है तो आर पे रखे हुए क्यू चार्ज का Potential Energy है U R. As before, as before that is not the actual value of potential but potential difference, uh, that is physically significant. वैसे ही if as before we choose the potential to be zero at infinity, the above equation implies. माने इसमें भी अगर रेफरेंस पॉइंट पे जीरो नहीं लिए हैं यू, तो भी किसी पॉइंट का Potential का कोई मीनिंग नहीं है। Potential Difference जो है वो रेफरेंस पॉइंट आप क्या लिए हैं उससे इंडिपेंडेंट रहेगा, लेकिन Potential, इसीलिए Potential के ज़्यादा वैल्यू नहीं है। Potential रेफरेंस चेंज कर दीजिएगा, Potential चेंज हो जाएगा किसी पॉइंट पे, लेकिन Potential Difference दो पॉइंट के बीच मेंटेन रहेगा। तो एक और एनालॉजी से समझते हैं कि जैसे एक स्प्रिंग है, तो स्प्रिंग तो हॉरिजॉन्टल रखा हुआ है, उसका तो नेचुरल लेंथ ही रेफरेंस पॉइंट लेते हैं, यानी जीरो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ऐसा वर्टिकल रखा है तो आप वन के जी का ब्लॉक जब इस पर हैंग करके रखे हैं तो ये नेचुरल लेंथ से ये ऑलरेडी अपने वेट के कारण यहाँ आ जाता है मीन पोजीशन। तो यहाँ क्या ऑलरेडी इसके पास कुछ अल्फ़ा एनर्जी आ गया। अब यहाँ से अगर कोई एक्सटर्नल एजेंट आता है, एक्सटर्नल एजेंट, और वो इसको खींच के और यहाँ लाता है, तो एक्सटर्नल एजेंट का जो वर्क डन है वो ये रेफरेंस पॉइंट यानी मीन पोजीशन से यहाँ ए पे लाने में वो वर्क डन क्या होगा, एक्सटर्नल एजेंट का जो वर्क डन होगा वो एनर्जी के रूप में स्टोर होगा। तो ए पॉइंट पे एनर्जी लिखा जाएगा alpha plus work done by external agent, ठीक है, ए पॉइंट तक लाने में।
वैसे ही और बी तक ये लाया, एक बार यहाँ तक लाया, फिर और नीचे लाया बी तक। तो बी पॉइंट का Potential Energy, बी पॉइंट पे चार्ज का Potential Energy हो जाएगा वही alpha plus work done by external agent to move this charge from mean position to this B position. तो दोनों का सब्ट्रैक्ट करेंगे तो अल्फा अल्फा कट जाएगा और U A minus U B आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि Potential Difference लिखने समय इस बात का फ़र्क नहीं पड़ा कि कितना केजी हैंग करने से मीन पोजीशन मिला था मुझे। अब यहाँ अगर हम वन केजी के बजाय वन केजी के बजाय टू केजी ले लेते तो अब मीन पोजीशन यहाँ रहता ही नहीं और नीचे आ जाता ये जो मीन पोजीशन है इक्विलिब्रियम पोजीशन और नीचे आ जाता है। तब एक्सटर्नल एजेंट को जो इक्विलिब्रियम पोजीशन है उससे ए तक लाने में जो किया गया वर्क डन है वो अगर यू ए है तो इस बार अल्फ़ा का वैल्यू चेंज हो जाएगा। अल्फ़ा का वैल्यू अब ये ऑलरेडी ज़्यादा इलोंगेट है तो नया अल्फ़ा का वैल्यू कुछ आ जाएगा अल्फ़ा डैश, और ये भी अल्फ़ा डैश हो जाएगा। लेकिन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये अल्फ़ा डैश कट जाएगा और फिर से difference of potential energy same आ जाएगा। तो difference of potential energy जो दो पॉइंट का है वो रियल सिग्निफिकेंट है ए और बी का, और ये जो Potential Energy है खाली ए का, उसका मीनिंग बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि आप कहाँ से लाए हैं, उसका रेफरेंस पॉइंट जहाँ पे है वहाँ एनर्जी ज़ीरो है कि नॉन ज़ीरो है। इसीलिए Potential Difference या Potential Energy Difference जो है उसका ज़्यादा सिग्निफिकेंट है और वो एब्सोल्यूट टर्म है, राइट।